Periods महिलाओं में होने वाला एक नेचुरल प्रोसेस है। periods के दौरान हर महिला को पेट दर्द, थकान, मूड स्विंग्स जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। हालाँकि कभी कभी periods समय पर ना आना भी एक समस्या बन जाती है। सही समय पर periods ना होने के कारण महिलाओं को काफ़ी ज़्यादा दर्द होता है। कुछ महिलाएँ अनियमित periods के लिए दवाओं का सेवन करती हैं, लेकिन आप इस समस्या से निजात पाने के लिए कुछ gharelu nuskhe भी अपना सकती हैं। आज के इस वीडियो में हम आपको अनियमित periods की समस्या के कुछ घरेलू उपाय बताने जा रहे हैं। दालचीनी का सेवन। दालचीनी के सेवन करने से शरीर का तापमान बढ़ता है, जिसके कारण periods समय पर होते हैं। दालचीनी से periods रेगुलर होते हैं। इसके लिए एक गिलास दूध में आधा या एक चम्मच दालचीनी मिलाकर पिएं। इसके अलावा आप दालचीनी की चाय का सेवन भी कर सकती हैं। इससे periods सही समय पर आएंगे। सौंफ का सेवन। सौंफ के सेवन से periods की अनियमितता में लाभ होता है। सौंफ के सेवन से गर्भाशय में संकुचन पैदा होती है, जिससे period सही समय पर होने में मदद करता है। इसके लिए एक बर्तन में पानी और सौंफ डालकर पाँच से दस मिनट तक उबालें। फिर इस पानी को छानकर ठंडा कर लें। इस मिश्रण को दिन भर में थोड़ी थोड़ी देर बाद पिएं। इससे periods रेगुलर होंगे और यह periods के दर्द को भी कम करने में मदद करता है। पपीता का सेवन। पपीता खाने से भी periods रेगुलर होते हैं। पपीता खाने से एस्ट्रोजन हार्मोन उत्तेजित होता है, जिससे periods सही समय पर आते हैं। आप नियमित रूप से या periods आने से कुछ दिनों पहले पपीता खाना शुरू कर दें। इससे आपको periods की अनियमितता से छुटकारा मिलेगा। अदरक का सेवन। periods की अनियमितता दूर करने के लिए अदरक का सेवन बहुत फायदेमंद माना जाता है। अदरक के सेवन से शरीर की गर्मी बढ़ती है, जिसके कारण periods समय पर आ जाते हैं। इसके लिए आप अदरक की चाय बनाकर पी सकते हैं या अदरक के रस को शहद के साथ मिलाकर ले सकते हैं। कॉफ़ी का सेवन। कॉफ़ी भी periods को सही समय पर लाने में बहुत मदद करती है। मासिक धर्म की डेट से करीब दो हफ्ते पहले से इसका नियमित रूप से सेवन करें। इसके सेवन के कारण आपको देर से होने वाले मासिक धर्म से छुटकारा मिल जाएगा। यह सही समय पर periods लाने का बहुत ही आसान उपाय है। इस वीडियो के सुझाव सामान्य जानकारी के लिए हैं। इन सुझावों और जानकारी को किसी डॉक्टर या मेडिकल प्रोफेशनल की सलाह के तौर पर न लें। किसी भी बीमारी के लक्षणों की स्थिति में डॉक्टर की सलाह जरूर लें।
हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा Hashmi dot com channel subscribe करें। धन्यवाद।